Uttarakhand में रुद्रप्रयाग आपदा की दृष्टि से अति संवेदनशील माना जाता है। रुद्रप्रयाग जिले में 2013 आपदा के बाद जिंदगी पटरी पर लौट सके, इसके लिए प्रशासन द्वारा बड़े बड़े दावे किए जाते रहे हैं, लेकिन आज भी जिले में तेईस गांव के चार सौ बहत्तर परिवार विस्थापना की आस में खौफ के साए में जीने को मजबूर हैं। कई दशकों से बद्रीनाथ केदारनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग पर नासूर बने सिरोबगड़ लैंडस्लाइडिंग जोन के ठीक ऊपर खांकरा ग्राम पंचायत का छातीखाल गांव बसा है, जहां के लोग आज भी दहशत के साए में जीने को मजबूर हैं। सिरोबगड़ में हर दिन भूस्खलन होता है और उससे ठीक 140 मीटर ऊपर बसे छातीखाल गांव की जमीन और मकान धीरे धीरे खंडर बनते जा रहे हैं।
जी सिरोबगड़ देखिए साठ सत्तर साल से भी ज़्यादा से हर डेली हर साल हर बरसात में लैंड स्लाइड स्लाइड होता है और उस लैंड स्लाइड के कारण हमारे जो छातीखाल के विस्थापन लोग हैं, चार परिवारों का विस्थापन किया गया और बाकी लोगों को यहाँ पे मरने के लिए छोड़ दिया गया। ये जिला प्रशासन की घोर लापरवाही है, इसमें इन लोगों के भी तुरंत विस्थापन होना चाहिए।
बता दें कि रुद्रप्रयाग के खांकरा ग्राम पंचायत के छातीखाल गांव में सोलह परिवारों का विस्थापना होना था, जिनमें से अब तक मात्र चार परिवारों का ही विस्थापन हो पाया है। कई दशकों से विस्थापन की मांग कर रहे ग्रामीणों के आरोप हैं कि जो लोग खतरे की जद में ज्यादा हैं, उनको दरकिनार किया जा रहा है। साथ ही इन लोगों का कहना है कि सिफारिश करने वाले लोगों का विस्थापन हो रहा है। इसके बाद ग्रामीणों का कहना है कि जिनके मकान खंडर हो गए वो आज भी विस्थापन की मांग कर रहे हैं।
ये इस इसलिए विस्थापन की मांग इसलिए है कि हमारे यहाँ खतरा खतरा है। ये सिरोबगड़ जो स्लेट हो रहा है उसके कारण यहाँ खतरा है। खतरा के चक्कर में जो है हम लोग सब परेशानी में जूझ रहे हैं, जिस कारण हम रात को न नींद आती है, बरसात होता है तो नींद न नींद आती है, न खाया जाता है कि कब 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 क्या हो जाए। ये परेशानी है हमें और खतरा यही है। जब बरसात होता है तब जाके हमेशा वो टूटता ही रहता है, तो हमको इसलिए बहुत परेशानी है। हम जैसे तैसे झेल रहे हैं और झेल ही रहे हैं।
कारण यही है कि चार परिवारों का विस्थापन हो गया है, वो आने जाने वाले रहे, अपना ही परिवार का विस्थापन किया उन्होंने। उन, उन्हीं के बगल पे हमारा घर है, मकान की एक ही दरार है, एक ही बुनियाद है, जिससे उन्होंने हमारे साथ भेदभाव कर दिया है और अपना विस्थापन करके दूसरी जगह पे बस गए हैं और हमको यहाँ पे ऐसा ही छोड़ दिया है। हमारे आगे के लिए कुछ सूचना ही नहीं की है। अब नीचे से बगड़ भी बारिश होने के कारण बंद हो रहा है, जिससे कि हमें बहुत परेशानी हो रही है। न जाने कभी कभी भी हमको खतरा हो सकता है।
पूरे जिले की बात करें तो आपदा प्रभावित रुद्रप्रयाग जिले के तेईस गांव के चार सौ बहत्तर परिवारों का विस्थापन लंबे समय से अधर में लटका है।
जिला प्रशासन ने इन गांवों का भूगर्भीय सर्वेक्षण करवाकर विस्थापन की रिपोर्ट शासन को भेजी हुई है। रुद्रप्रयाग जिले में जखोली के तीन गांव के एक सौ बानवे परिवार, उखीमठ के सत्रह गांव के दो सौ अड़तालीस परिवार, वहीं रुद्रप्रयाग के तीन गांव के बत्तीस परिवारों का विस्थापन होना प्रस्तावित है। इन सभी चार सौ बहत्तर परिवारों के विस्थापन में सोलह करोड़ बावन लाख रुपए खर्च होने थे, जिसमें प्रत्येक विस्थापित परिवार को तीन दशमलव पांच लाख रुपए मिलने थे। इसके साथ ही विस्थापित होने वाली नई जगह पर मूलभूत सुविधाओं को विकसित करने के लिए भी वादे किए गए थे। डीएम का कहना है कि रुद्रप्रयाग में आपदा के बाद विस्थापन के मामले अब तक प्रशासन कछुआ गति से चल रहा है।
इसमें देखिए, हमारे जनपद में करीब 24 ऐसे ग्राम पंचायतें थी जिनके जिनके विस्थापन के बारे में हम लोगों ने शासन को लिखा था। इसमें जिस फॉर्मेट में रिपोर्ट भेजी जानी होती है वो रिपोर्ट्स हमने सारी भेज दी थी। पिछले वर्ष शासन से लगभग चौवन परिवारों का विस्थापन का हमारे पास धनराशि आई थी और वो हमने उन परिवारों को वितरित कर दी है और उनका विस्थापन भी हो चुका है। अभी कुछ परिवार इसमें और शेष हैं बाकी गाँवों के, इसका भी लगातार हमारी तरफ से पत्राचार किया जा रहा है और जैसे ही इसमें धनराशि शासन से प्राप्त होती है हम लोग उन परिवारों के विस्थापन की भी कार्रवाई करेंगे।
प्रशासन आज भी विस्थापन के दावे कर रहा है, जो वो वर्षों से पीड़ितों से करता आया है। जिला प्रशासन का कहना है कि विस्थापन के लिए शासन से दो करोड़ सैंतीस लाख रुपए मिले हैं, जिसमें छप्पन परिवारों का विस्थापन हो चुका है। बाकी बचे हुए परिवारों के विस्थापन के लिए शासन से मांग की गई है। अब देखना होगा कि प्रशासन पीड़ितों के लिए कोई समाधान करता है या फिर पीड़ितों को यूं ही दहशत के साय में जीना पड़ेगा। पंजाब केसरी के लिए रुद्रप्रयाग से भूपेंद्र भंडारी की रिपोर्ट।